राजधानी दिल्ली में आग लगना आम बात हो गई है और रोजाना दिल्ली में कहीं न कहीं आग लगती रहती है आज फिर एक और ऐसा ही मामला और केशव पुरम से ऐसे ही दो मामले सामने आये हैं जहां एक तरफ एनसपी एरिये में दो शादी के पंडाल जलकर राख हो लेकिन दूसरी तरफ इस आंधी से किसी ने बहुत कुछ खो दिया दरसल आधी रात एनसपी मेट्रो स्टेशन के पास स्थित एक मैदान में शादी के दो पंडाल लगे हुए थे जिसमें से एक पंडाल में शादी समारो चल रहा था जबकि दूसरे पंडाल में अगले दि चल रही थी जिसकी वधा से आग की लपटे तेजी से फैलने लगी और आग जाकर दूसरे पंडाल में भी लग गई और दूसरा पंडाल भी जलकर राख हो गया लेकिन जैसे ही एनसपी थाने में इसकी सूचना गई तो तुरंत थाने में मौजूद सभी पुलिस वाले चान बचाते बचाते वहे खुद बेहोश होकर गिर पड़े जिसके बाद उन्हें माहवीर अस्पताल में भरती कराया गया दमकल विभाग की लगबग 20 गाडियों ने मौके पर पहुच कर आग पर काबू पाया और आग लगने की वजह शौट सर्किट बताई अभिशेक म अब इस आग पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल पंजाब केसरी दिल्ली को सब्सक्राइब करें ताकि दिल्ली से जुड़े पलपल के अपडेट्स आपको मिलते रहें अभिशेक माथूर पंजाब केसरी दिल्ली झाल